Hello everyone, welcome to Educational Hub YouTube channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं DOE Directorate of Education Government of NCT of Delhi, यानी कि जो दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल हैं जिसमें एमसी जिसमें प्राइमरी लेवल पर Special Educator की वैकेंसी नहीं आती थी। पोस्ट क्रिएशन की वीडियो मैंने बना दी थी कि पोस्ट क्रिएट की जा रही है, अब उसको फाइनल मंजूरी मिल गई। तो दोस्तों, खुशी का माहौल है, मिठाई बांट दीजिए और कुछ मिठाई मेरे एड्रेस पे भी कोरियर कर दीजिए। <laughs> तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जैसा कि स्पेशल एजुकेशन की अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल जाती है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जिन बच्चों को ये डाउट है कि वो इस बार की जो पीआरटी की वैकेंसी में उनका एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया, वो तैयारी में लग जाएँ, क्योंकि भाई DOE बिल्कुल भी लेट नहीं करता है। एमसीडी जो डिपार्टमेंट है उसका काम थोड़ा लेट लतीफ़ होता है, बट DOE अगर जिस दिन भी एडवर्टाइजमेंट निकालेगा, और एडवर्टाइजमेंट आने की उम्मीद है जनवरी फरवरी तक आ जाएगा। मैं दो से तीन महीने मानता हूँ, क्योंकि देखो किसी भी काम में प्रो, प्रोसेस जो होता है उसमें टाइम लग जाता है, तो दो से तीन महीने मैं मानता हूँ। उसके बाद जल्दी जल्दी करके 2022 में मैं ये मानता हूँ कि ये वैकेंसी कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि DOE की वैकेंसी है ये, ये अदर स्टेट की नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर फटाफट हम देख लेते हैं। Regarding creation of four fifty, four hundred fifty post of Special Educator in Directorate of Education Government of NCT of Delhi. Sir, I am directed to convey the sanction of Honourable Lieutenant Governor of Delhi for creation 450 post of Special Educator in pay level 6, pay scale nine, uh, 9,300, 34,800 with grade pay of 4,200, pre-revised as per 7th pay commission in the government school under Directorate of Education Government of NCT of Delhi wide. ये सेक्शन जो भी नंबर है यहाँ पर, the expenditure on this account shall be debitable under major head. ये इनका बजट का है कि भाई कहाँ से इनको पूर्ति करनी है। Provision of pre primary primary classes in existing government school salaries. तो दोस्तों, अब ये मान लो कि कोई भी वैकेंसी आती है तो उसके पहले बजट देखा जाता है कि भाई गवर्नमेंट का बजट किस हिसाब से है, कि वो अगर इतनी पोस्ट निकालती है तो अगर साढ़े चार सौ Special Educator आते हैं तो आप समझ लो कि अगर एक की सैलरी अंदाज़ा लेते हैं पचास हज़ार रुपये तो कितना बर्डन पड़ने वाला है दिल्ली गवर्नमेंट पे। तो वो बजट का भी देखते हैं। तो इन्होंने यहाँ पर अपना सारा जो है एक तरह से हिसाब कर लिया। अब ये शिंगारे रामचंद्र महादेव जो हैं, जो ex officio joint secretary education है, आज ही की डेट है ये, ये वीडियो कल आएगी क्योंकि आज रात काफ़ी लेट नोटिस मिला है मुझे ये। और यहाँ पर कॉपी जो फॉरवर्ड की जाती है किसी भी नोटिस की, भाई देख लो, secretary to lieutenant governor Raj Niwas, पहले तो एलजी साहब के पास जाएगी कॉपी और उसके बाद सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर, तो ये सभी minister of education Manish Sisodia ji पे भी चली जाएगी। तो ये सभी जो है वैकेंसी की जो बातें हैं वो सभी जितने भी मैन मैन लीडर हैं या जितने भी मंत्री हैं, उनके पास ये पहुँच जाएगी और फटाफट इस पर डी ट्रिपल एस बी काम करना शुरू कर देगा। डी ट्रिपल एस बी सिर्फ एक बोर्ड है जो वैकेंसी निकालता है किसी भी बोर्ड को, किसी भी बोर्ड में, जो दिल्ली गवर्नमेंट के बोर्ड होते हैं, जैसे कि जल विभाग हो गया, शिक्षा विभाग हो गया। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि शिक्षा विभाग पे दो विभाग काम करते हैं दिल्ली में, एमसीडी और डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन दिल्ली सरकार के जो स्कूल हैं वो। तो अब क्या है कि D triple S B vacancy निकालेगा, एग्ज़ाम कंडक्ट कराएगा, आपके सभी जो है डॉक्यूमेंट, अगर आपका कट ऑफ नाम आता है, आपके सभी डॉक्यूमेंट ई डोजर के माध्यम से मंगवाएगा और अगर आपके सभी डॉक्यूमेंट सही होते हैं तो वो अब आपका फाइनल जो है मतलब सेलेक्टेड बच्चों में नाम देकर, लिस्ट में नाम देकर, उसके बाद उस डिपार्टमेंट में आपके रेफ़र कर देगा डॉक्यूमेंट जहाँ पर आपकी ज्वाइनिंग होनी है। फिर वहाँ से आपका document verification, police verification, medical verification, ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं और ज्वाइनिंग मिल जाती है। बट DOE का काम काफ़ी अच्छा होता है, टाइम पे होता है, जैसा कि अब तक हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि भाई 2022 से पहले दिवाली मान लेते हैं, एक साल का टारगेट रखते हैं हम, दिवाली में आप लोगों को ज्वाइनिंग मिल जाएगी, ठीक है ना। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मुझे यही जानकारी देनी थी। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो। Thank you all of you, keep watching, keep loving, keep supporting Educational Hub YouTube channel.